हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको चार्ट को रीडिंग करना सिखाऊंगा कि दोस्तों चार्ट को कैसे रीड करते हैं। चार्ट को रीडिंग करने के लिए हमें चार पॉइंट को जानना बहुत ज़रूरी है, यानी कि इन चार पॉइंट से आप ये पता लगा सकते हो कि चार्ट मार्केट चार्ट में जो चार्ट बन रहा है कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा। इन्हीं चार important पॉइंट से लोग चार्ट को रीडिंग करते हैं। तो इस वीडियो में आपको यही चार पॉइंट सिखाने वाला हूँ। इस वीडियो को देखो एंड तक और इन चार पॉइंट को सीखो कि दोस्तों ये चार पॉइंट कौन से हैं, इन चार पॉइंट को कैसे आपको यूज करना है, कैसे चार्ट को रीडिंग करना सीखना है। इतना समझ लो कि इस वीडियो को देखने के बाद आप ये चार पॉइंट सीख जाओगे। important पॉइंट है ये। ये सीखने के बाद आप डेली चार्ट को रीडिंग कर पाओगे कि मार्केट अगले दिन कहाँ जाने वाली है, और आप जब ट्रेड लोगे तो आपका ट्रेड सही जाएगा, क्योंकि दोस्तों इन्हीं चार पॉइंट से लोग चार्ट को रीडिंग करते हैं। तो ये कौन से चार पॉइंट ऐसे हैं जिससे आप चार्ट को रीडिंग कर सकते हो, चार्ट को रीड कर सकते हो और कैसे रीड करना है सब बताऊंगा, ठीक है। तो इस तो इस वीडियो को आप लोग बिना स्किप किए एंड तक देखो। अगर वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते हो तो पक्का हंड्रेड परसेंट आप चार्ट को रीडिंग करना सीख जाओगे, ठीक है। देखो एक बार विश्वास करके वीडियो को एंड तक पूरा देखो कि दोस्तों ये चार पॉइंट कौन से हैं। चार पॉइंट समझने के बाद यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इसका जो एक्यूरेसी है, अगर आप ये चार पॉइंट समझ जाते हो और ये यूज करना जान जाते हो तो नब्बे परसेंट चांस है कि जब आप चार्ट को रीडिंग करोगे आप पता लगा सकते हो कि मार्केट किधर मूव करेगी, ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, हंड्रेड परसेंट। देखो दोस्तों यहाँ पे आपको इतने बड़े बड़े मूव दिख रहे हैं, देखो ये बहुत बड़े बड़े यहाँ पे मूव आपको मिलेंगे ऐसे ऐसे करके। तो फिर चलिए जानते हैं कि वो चार कौन से पॉइंट हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे जो पहला पॉइंट है मैं आपको इसे समझाना चाहूँगा, लेकिन इससे पहले यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आप कितने टाइम फ्रेम पर इसको रीडिंग करना है, यानी कि चार्ट को रीडिंग करोगे तो इन चार पॉइंट को कैसे आप कितने टाइम फ्रेम पर यूज करोगे। देखो यहाँ पे दो टाइम फ्रेम है, ठीक है। आप इन चार important पॉइंट को दो टाइम फ्रेम पर यूज करोगे अगर आप दोस्तों इंट्राडे करते हो तो। मैं आपको सिर्फ इंट्राडे के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, इंट्राडे के लिए, स्कैल्पिंग के लिए बस। तो देखो अगर दोस्तों आप स्कैल्पिंग करते हो, ठीक है, तो आपको पाँच मिनट का चार्ट देखना है, ठीक है, स्कैल्पिंग के लिए। लेकिन अगर आप इंट्राडे करते हो तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको कितने मिनट का चार्ट देखना है स्कैल्पिंग के लिए। दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे पाँच मिनट का देखना है और इंट्राडे के लिए आपको पंद्रह मिनट का चार्ट देखना है। ये दो important पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि पाँच मिनट स्कैल्पिंग, पंद्रह मिनट और इंट्राडे, ठीक है, यही दो टाइम फ्रेम आपको यूज करने हैं चार्ट को रीडिंग करने के लिए। जो सबसे पहला पॉइंट है वो क्या है दोस्तों, वो है ट्रेंड। हमें ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना होता है कि सबसे पहले देखो दोस्तों आप मार्केट में आते हो तो सबसे पहले क्या करते हो, आपको ट्रेंड को देखना होता है कि सबसे पहला पॉइंट दोस्तों यही है कि आपको ट्रेंड को देखना है। जैसे कि अगर आप चार्ट को ओपन किए तो सबसे पहले क्या देखोगे कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है ना, अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है, मार्केट कहाँ जा रही है। तो देखो दोस्तों सबसे पहला पॉइंट क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको ट्रेंड देखना है कि मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखो दोस्तों क्या हुआ कि मार्केट में यहाँ पे डाउन ट्रेंड चल रहा है। देखो यहाँ पे ये कुछ करके यहाँ पे यहाँ से मार्केट नीचे गिरी हुई है, ठीक है, ये डाउन ट्रेंड है। अब यहाँ पे ये पहला पॉइंट क्लियर हो गया कि आपको ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। और जैसे पता है कि मार्केट में तीन तरह के ट्रेंड होते हैं, एक होता है अप ट्रेंड, एक होता है डाउन ट्रेंड, एक होता है साइड बेस ट्रेंड, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ट्रेंड को देखना है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे दूसरे पॉइंट को समझते हैं कि दूसरे पॉइंट पे आपको क्या करना है। देखो दोस्तों मैं आपको जो बता रहा हूँ इसी चीज़ को लोग यूज करके चार्ट को रीडिंग करते हैं, ठीक है। जो दूसरा पॉइंट है वो है प्राइस बिहेवियर, यानी कि दोस्तों हमें प्राइस का बिहेवियर देखना होता है कि प्राइस क्या कह रहा है, प्राइस का बिहेवियर क्या है, प्राइस का बिहेवियर कैसे देखना है मैं अभी आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपने इतना समझ लिया कि यहाँ पे ट्रेंड कुछ ऐसे आपको दिखाई देगा। अगर दोस्तों यहाँ पे मार्केट नीचे गिर रही है तो ये क्या है, डाउन ट्रेंड है। अब यहाँ पे हम दूसरे नंबर पे दोस्तों यही समझेंगे कि बिहेवियर कैसे पहचाने मार्केट का, यानी कि प्राइस का बिहेवियर कैसे होता है, ठीक है। जैसे आपको दिखा कि ट्रेंड डाउन ट्रेंड में है, बहुत तेज़ी से मार्केट नीचे गिर रही है, अचानक आपको दिखता है कि सपोर्ट लेने के बाद प्राइस क्या करता है, यहाँ पे कंसोलिडेशन फेस में फंस जाती है। देखो दोस्तों यहाँ पे प्राइस बहुत धीरे-धीरे छोटी-छोटी कैंडल बनाती हुई ऊपर जा रही है। स्मार्ट मनी ऑपरेटर दोस्तों क्या करते हैं कि वो लोग ट्रेंड को ज़्यादा फॉलो करते हैं। जब स्मार्ट मनी ऑपरेटर इस मार्केट से निकल गए तो यहाँ पे ट्रेंड क्या हुआ, कमज़ोर पड़ गया। ट्रेंड दोस्तों कमज़ोर पड़ गया। देखो यहाँ पे दोस्तों अब तक ट्रेंड बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा था ना, लेकिन यहाँ पे जैसे ये लोग निकल गए ट्रेंड दोस्तों यहाँ पे वीक हो गया। अब यहाँ पे कौन लोग बचे हैं, अब यहाँ पे दोस्तों साफ-साफ दिख रहा है कि यहाँ पे देखो छोटी-छोटी कैंडल बन रही है, यानी कि यहाँ पे कौन बचे हैं, रिटेल लोग बचे हैं बस। अब यहाँ पे दोस्तों जो रिटेल बचे हैं ये लोग हर एक कैंडल पे सोच रहे हैं कि प्राइस ऊपर जाएगा, ये लोग यही सोच के यहाँ पे हर एक कैंडल पे बाइंग कर रहे हैं। लेकिन देखो दोस्तों यहाँ पे इसका बिहेवियर यही है कि अगर प्राइस यहाँ पे कमज़ोर पड़ गया, यहाँ पे दोस्तों प्राइस का बिहेवियर आपको ऐसे पहचानना है कि ऑपरेटर मार्केट में है या नहीं है। यहाँ पे दोस्तों छोटे-छोटे कैंडल आपको बनती हुई दिख रही है। और देखो दोस्तों यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे दोस्तों काफ़ी टाइम तक 3-4 घंटे दोस्तों यहाँ पे टाइम पास किया है। लेकिन दोस्तों जहाँ पे ऑपरेटर रहेगा वहाँ पे प्राइस इतना देर तक दोस्तों टाइम पास नहीं करेगा। प्राइस का बिहेवियर दोस्तों यही है, आपको ऐसे यहाँ पे प्राइस का बिहेवियर पहचानना है। जैसे कि आपको दिख रहा है दोस्तों अभी यहाँ पे रिटेल लोग ही प्रेजेंट है। बाकी देखो जहाँ पे दोस्तों भीड़ है आपको वहाँ पे नहीं जाना है। जहाँ पे दोस्तों ज़्यादा भीड़ होगी अगर आप वहाँ पे जाओगे तो आप कुचल दिए जाओगे। आपको स्मार्ट मनी के साथ अगर एंट्री करनी है तो इस वीडियो को देखो एंड तक, ठीक है।
तो देखो दोस्तों यहाँ पे आपको प्राइस का बिहेवियर समझ में आ गया, ठीक है। देखो दोस्तों अगर आपका कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो, ठीक। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो तीसरा पॉइंट है वो दोस्तों क्या है, आपको यहाँ पे एएसएल ध्यान देना है दोस्तों। एएसएल की मार्केट में दोस्तों एएसएल कहाँ पड़ा हुआ है, तो मार्केट तभी मूव करेगी जब तक उसे फ्यूल मिलेगा। मार्केट का फ्यूल क्या है दोस्तों, स्टॉप लॉस है रिटेलर की। तो जब तक दोस्तों यहाँ पे मार्केट स्टॉप लॉस को नहीं पाएगा तब तक ये आगे नहीं बढ़ेगा। जैसे कि देखो दोस्तों जब यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद प्राइस यहाँ पे ऊपर जा रहा है धीरे धीरे, देखो दोस्तों यहाँ पे जा रहा है, तो यहाँ पे जो रिटेल एंट्री लिए होंगे यहाँ पे बायर का स्टॉप लॉस है, यहाँ पे यहाँ पे सेलर का भी स्टॉप लॉस है, लेकिन कहाँ पे है दोस्तों, यहाँ पे है इनका स्टॉप लॉस, यहाँ पड़ा है। तो दोस्तों ये लोग अभी लंबे समय के लिए यहाँ पे होल्ड करके रखे हुए हैं। यहाँ पे अगर दोस्तों बायर बाय कर रहे हैं, मार्केट को ऊपर लेके जा रहे हैं, यहाँ पे बहुत लोग तो एंट्री लिए होंगे, तो यहाँ पे अपना एसएल तो रखे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑपरेटर इसी का फ़ायदा उठाता है। ऑपरेटर दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी बाइंग करता है, एक बड़ी सी ग्रीन कैंडल बनती है, तो यहाँ पे दोस्तों और भी बायर आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों और भी बायर इसे देख के आ जाते हैं। जब अधिक मात्रा में दोस्तों बायर आ जाएंगे तो अपना स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे दोस्तों, इसी पे रखेंगे। इसके दोस्तों नीचे यहाँ पे अपना एसएल रखेंगे, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों एसएल कहाँ पड़ा हुआ है, नीचे है, क्योंकि देखो दोस्तों यहाँ पे जो सेलर के एसएल हैं दोस्तों यहाँ पे ऊपर बचे हुए हैं दोस्तों, यहाँ सब यहाँ सब दोस्तों ये सब एसएल काफ़ी दूर है, तो दोस्तों मार्केट यहाँ तक डायरेक्ट नहीं जा सकती। यानी कि दोस्तों यहाँ पे इससे जाने के लिए क्या चाहिए, इसे फ्यूल चाहिए। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों ऑपरेटर क्या करता है कि यहाँ पे एक बड़ी सी रेड कैंडल बनाता है और प्राइस दोस्तों यहाँ से नीचे गिरा देता है। देखो यहाँ पे दोस्तों क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे देखो नीचे गिर गया और यहाँ पे सभी के दोस्तों एसएल खटाखट खटाखट दोस्तों यहाँ पे सभी के एसएल ख़त्म कर दिए। यहाँ पे सभी लोग दोस्तों मार्केट से क्या हुए, अलविदा हो गए, यहाँ से सब लोग एग्जिट हो गए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो चौथा पॉइंट है दोस्तों वो क्या है, वो है यहाँ पे सपोर्ट रेजिस्टेंस। और देखो दोस्तों यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी है, देखो यहाँ पे दोस्तों ये, और यहाँ पे गिरने के साथ क्या होता है कि प्राइस दोस्तों यहाँ पे सपोर्ट को ब्रेकआउट करता है। देखो यहाँ पे दोस्तों ये ब्रेकआउट किया है सपोर्ट को ना, तो यहाँ पे जब ब्रेकआउट किया तो दोस्तों क्या हुआ कि यहाँ पे बहुत लोग एंट्री लिए होंगे दोस्तों ये सोच के कि ये प्राइस नीचे गिरेगा। यहाँ पे जितने लोग एंट्री लिए होंगे दोस्तों वो लोग अपना एसएल कहाँ रखे होंगे, यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों अपना एसएल रखे होंगे। और यहाँ पे तो एसएल दोस्तों है ही यहाँ पे, यहाँ पे। अब यहाँ पे जब दोस्तों नीचे का एसएल ख़त्म हो गया तो ऑब्वियसली दोस्तों मार्केट क्या करेगी, अब यहाँ से ऊपर जा सकती है। देखो दोस्तों और यहाँ पे एक चीज़ और भी ध्यान दो कि यहाँ पे जो सपोर्ट है यहाँ पे बड़ी बड़ी कैंडल के साथ दोस्तों मार्केट ने ब्रेकआउट दिया है। और देखो यहाँ पे ध्यान दो कि जो कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है सपोर्ट को दोस्तों उस कैंडल के लो को ब्रेक नहीं किया सेकंड कैंडल। अगर यहाँ पे इस कैंडल के दोस्तों लो को सेकंड कैंडल ब्रेक कर देती ऐसे करके कुछ यहाँ पे, तब दोस्तों मार्केट कंटिन्यू नीचे गिर सकती थी। लेकिन देखो दोस्तों यहाँ पे 10 में से 8 बार दोस्तों ऐसा होता है कि मार्केट स्टॉप लॉस को ही खाती है।
बट दोस्तों यहाँ पे अगर मार्केट में ऐसी कोई न्यूज आ जाती है तो दोस्तों वहाँ पे प्राइस स्टॉप लॉस को फॉलो नहीं करता। जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों क्या हुआ कि यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे बहुत लोग एंट्री लिए होंगे, अपना एसएल यहाँ पे रखे होंगे। यहाँ पे जो एसएल कुछ बचा हुआ है, कहाँ बचा हुआ है, ऊपर दोस्तों यहाँ पे सेलर के एसएल हैं, यहाँ पर दोस्तों कुछ लोग एसएल अपने रखे होंगे, यहाँ पे रखे होंगे, ठीक है। तो ऑब्वियसली दोस्तों मार्केट क्या करेगी, अब यहाँ से ऊपर जा सकती है। आपको चौथा पॉइंट ये ध्यान रखना है कि दोस्तों सपोर्ट, सपोर्ट दोस्तों जब भी ब्रेकआउट हो रहा है तो जब तक आपको कन्फर्मेशन न मिल जाए, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपको कन्फर्मेशन का वेट करना है। इसके बाद देखो दोस्तों क्या हुआ, प्राइस यहाँ से ऊपर चला गया और देखो दोस्तों यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। देखो दोस्तों ये यहाँ पे जब प्राइस दोस्तों यहाँ से ब्रेकआउट किया था, यहाँ पे बहुत लोग बाय किए थे। यहाँ पे ये लोग दोस्तों ये ध्यान नहीं दिए थे कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है स्ट्रॉन्ग। देखो दोस्तों यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। प्राइस नीचे गिरने का एक कारण दोस्तों ये भी था कि दोस्तों प्राइस यहाँ से नीचे गिर गया क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सप्लाई जोन था, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे दोस्तों इससे भी ब्रेक कर दिया और यहाँ पे देखो इसकी हाई को भी मार्केट ने ब्रेक करके यहाँ तक हाई मारा है। यहाँ पे जितने भी दोस्तों एसएल बचे हुए थे यहाँ पे सेलर के सभी के एसएल को खा लिया मार्केट। इसके बाद दोस्तों मार्केट ने यहाँ पे सबका छुट्टी कर दिया। देखो भाई लोग, बाकी दोस्तों देखो यहाँ पे चार्ट को रीडिंग करना तो दोस्तों एक कला है, ठीक है। जब तक दोस्तों आप चार्ट को डेली देखोगे नहीं, समझोगे नहीं, तब तक आपको चार्ट रीडिंग करना नहीं आएगा। सिर्फ एक वीडियो देखने से दोस्तों कुछ नहीं होगा, आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा, लेकिन आपको कंटिन्यू दोस्तों चार्ट को डेली रीडिंग करना होगा। इसके बाद जो भी दोस्तों आपको क्वेश्चन है, आपके मन में कोई भी डाउट है कि हमने ऐसे आपको बताया क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो दोस्तों आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हो। कुछ भी दोस्तों, कुछ भी आपका डाउट है तो मुझे कमेंट में लिख के बताओ। इसके अलावा दोस्तों आपका जो भी क्वेश्चन है आप सब चाहो पूछ सकते हो, ठीक है। और इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा, जो भी लोग यहाँ पे सीखना चाहते हैं दोस्तों उन्हें शेयर कीजिएगा वीडियो, ठीक है।